क्या इस मीडिएशन की कोई समय सीमा तय कर रखी है कि इसमें चार डेट्स लगेंगी या इसमें दस डेट्स लगेंगी या इसमें पचास डेट्स लगेंगी या सौ लगेंगी या सिर्फ दस डेट लगेंगी? क्या इस तरह का कोई फार्मूला ऑलरेडी फिट है या इसमें कोई समय सीमा तय की गई है कि सिर्फ एक महीने तक ही आपका केस चलेगा? मेरे बहुत सारे व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स, लाइकर्स मुझसे एक बात ज़रूर पूछा करते हैं बार बार जब भी मैं अपने पुराने वीडियोस देख रही होती हूँ, आप लोगों के कमेंट्स जब मैं पढ़ रही होती हूँ कि मीडिएशन में कितनी डेट लगा करती हैं। आज के लाइव सेशन के दौरान भी मुझसे ये सवाल पूछा गया कि मीडिएशन में कितनी डेट लगा करती हैं। तो आज मैं आप सभी के साथ इसी बात पर चर्चा करने वाली हूँ कि आखिरकार मीडिएशन में कितनी डेट लगा करती हैं। मैं एडवोकेट मोहिनी मोना आप सभी का पुनः स्वागत करती हूं और आप सभी देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Mohini Mona Advocate. अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मीडिएशन का कंसेप्ट अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। आप सभी ने मेरे पुराने वीडियोस देखे हैं, लेकिन एक सवाल जो सभी के, आप सभी के जहन में घूमता रहता है, कौंधता रहता है, परेशान करता रहता है कि आखिरकार मीडिएशन में कितनी डेट लगा करती हैं। क्या इस मीडिएशन की कोई समय सीमा तय कर रखी है कि इसमें चार डेट्स लगेंगी या इसमें दस डेट्स लगेंगी या इसमें पचास डेट्स लगेंगी या सौ लगेंगी या सिर्फ दस डेट लगेंगी? क्या इस तरह का कोई फार्मूला ऑलरेडी फिट है या इसमें कोई समय सीमा तय की गई है कि सिर्फ एक महीने तक ही आपका केस चलेगा या आपका जो मीडिएशन में केस रेफर किया गया है किसी भी कोर्ट के ज़रिए या प्री लिटिगेशन के ज़रिए, तो क्या वो सिर्फ तीन महीने, छः महीने, छः साल, एक साल, दो साल, कितना आखिरकार चलेगा? तो यहाँ एक बात जो सबसे ज़्यादा सोचने की है कि जब मीडिएशन में आपका केस रेफ़र होता है, रेफ़र होकर के आता है, तो सबसे पहले जो मीडिएटर साहब की पैनी नज़र आप लोगों पर रहती है, आपको सुनने के लिए, आपसे वो बातचीत करने के लिए, आपको नॉर्मलाइज करने के लिए आपसे बहुत सारी घर परिवार की बातें भी पूछा करते हैं।
जिसमें जैसे कि आप कहाँ रहते हैं, आप क्या काम करते हैं, आप कितना कमाते हैं, आपके कितने भाई बहन हैं, आपका अपना घर है या किराए का घर है, अगर आपका अपना घर है तो कितने फ्लोर्स बने हुए हैं, आपके माताजी या पिताजी क्या किया करते हैं, या आप के जो दूसरा पक्ष है उसके साथ कैसे संबंध हुए, क्या आपकी अगर शादी हुई है तो वो कब हुई, बच्चे कैसे, ये वो, इस तरह की बहुत सारी बातें आप लोगों से पूछा करते हैं। और उस बात को पूछने का सिर्फ और सिर्फ एक ही आ, कारण हुआ करता है कि आप नॉर्मल हो जाएं, थोड़ा सामान्य हो जाएं, ताकि आप डरे बिना उनकी हर एक बात का जवाब दे सकें और मीडिएटर साहब ये महसूस कर पाएँ आपकी बातों के ज़रिए, दूसरे पक्ष के प्रति आपके जो विचार हैं उसके ज़रिए कि आप वाकई में चाहते क्या हैं। कि आप जो बोल रहे हैं कि मान लेते हैं कि आपका तलाक का केस चल रहा था और वो रेफ़र होकर के आया है, तो मीडिएटर साहब आखिरकार ये जानना चाहते हैं कि आपसे डायरेक्ट पूछे बगैर पहले विचारों के ज़रिए देख ले कि आप उस घर में वापस जाना चाहती हैं अगर आप लड़की हैं, और या आप उनसे तलाक मांगना चाहती हैं। इसी तरह की बातें लड़के के पक्ष की तरफ से भी देखा और परखा जाता है। अब चलते हैं मुख्य प्रश्न की ओर कि आखिरकार कितनी डेट लगा करती हैं किसी भी मीडिएशन सेंटर में मीडिएटर साहब के सामने। यहाँ क्योंकि मीडिएटर साहब कोशिश कर रहे हैं आप दोनों के बीच में समझौता कराने की, चाहे वो समझौता साथ रहने का हो या वो अलग रहने का ही क्यों ना हो, लेकिन वो अपना हर संभव प्रयास कर रहे हैं। और उन प्रयासों के चलते हुए जब वो सेपरेट सेशंस लेते हैं, यानी कि लड़की से उन्होंने अलग बात की, उसके वकील साहब से अलग बात की, या उसके परिवार के और सदस्यों से अलग बात की, इधर लड़के से, उसके वकील साहब से, उसके और सदस्यों से परिवार के अलग-अलग अगर बातें की, तो वहाँ वो ये बात निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार दोनों के बीच में समझौता होने की संभावना है भी या नहीं। इन सभी चीज़ों को एक ही डेट में नहीं किया जाता, बल्कि अलग-अलग हर तारीख पर किया जाता है। और मीडिएटर साहब के सामने 60 दिन यानी कि 2 महीने का समय होता है दोनों पक्षों के बीच बातचीत करवाने का और कोई ना कोई एक संभावना को तलाश करने का, जहां आप दोनों एकमत हो जाएं। अगर उस 60 दिनों के अंदर समझौता नहीं हो पाता या उससे पहले ही एक महीने के अंदर ही समझौता होने की गुंजाइश ही नज़र नहीं आ रही, तो मीडिएटर साहब आपका केस जहां से आप उनके पास वो केस रेफर हुआ था वहीं वो वापस भेज दिया करते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ एक बात और गौरतलब है कि अगर मीडिएटर साहब को किसी भी समय पर यह महसूस होता है कि अगर थोड़ी सी और मेहनत की जाए तो हो सकता है कि इनका परिवार बस जाए, या हो सकता है कि इनका साथ रहने में दिक्कत हो रही है तो ये शायद अलग होकर के ये इनको खुशी प्रदान की जा सके, और यहाँ साठ महीने सॉरी और यहाँ पर साठ दिन पूरे होने जा रहे हैं। तो यहाँ आपको मैं बताना चाहूँगी कि आपको एक्स्ट्रा तीस दिन का समय और दिया जाता है इन मीडिएशन प्रोसेस को पूरा करने के लिए, यानी साठ दिन की बजाय अब आपके पास नब्बे दिन का समय हो गया है इस मीडिएशन प्रोसेस को कंप्लीट करने के लिए और मीडिएटर साहब को अपना सारा हुनर झोंकने के लिए, आपका परिवार बसाने के लिए। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरे आज के इस वीडियो के माध्यम से भली भांति ये बात पता चल गई होगी कि मीडिएशन में आखिरकार कितनी डेट लगा करती है। ये तो कोई भी निश्चित नहीं है, इसमें कितनी भी डेट लग सकती हैं, लेकिन हाँ, ये बात ज़रूर है कि यहाँ समय सीमा ज़रूर है। साधारणतः साठ दिन का समय दिया जाता है, यानी दो महीने का ही समय दिया जाता है आप दोनों पक्षों के बीच में बातचीत करवा करके किसी एक निर्णय पर पहुंचने के लिए। और अगर संभावना नज़र आ रही है मीडिएटर साहब को तो आपको एक महीना और दिया जाता है, यानी आपको जिसे कहते हैं ना कि तीस दिन का और बोनस आपको दिया जाता है। टोटल नब्बे दिन में कोशिश की जाती है कि आप लोगों के बीच में किसी भी तरह का कोई एक समझौता करवा देने में मीडिएटर साहब सफल हो पाए। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.